तो सबसे पहले तो साउंड नोटिस कीजिए कितनी ही बेहतरीन और कुरकुरी crispy ये रिमझिम बारिश में इस तरह के आपके जो स्नैक्स हैं, पकौड़े हैं, वो घर पर बन कर के रेडी हो जाएँगे। तो जो आप इतने महँगे मार्केट से लाते हैं, उसे आप मिनटों में घर में ही बना सकते हैं। बस घर के इंग्रेडिएंट्स से बन करके रेडी हो जाएँगे। और एक बार इसे बना करके स्टोर कर दीजिएगा एयर टाइट कंटेनर में तो पूरे बारिश का सीज़न जो है आपको ख़त्म हो जाएँगे, लेकिन ये पकौड़े ख़राब नहीं होंगे। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं, आप लोग के साथ में हम शेयर करते हैं। और इस रेसिपी को एक बार बना लीजिएगा तो बार बार इसका जो रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा, इतना ही बेहतरीन बनता है।
Hello everyone, welcome back to in my channel. So आज फिर मैं आई हूँ आपके साथ न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तो चलिए इसको बनाते हैं, आप लोग के साथ शेयर करते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल लेंगे और बाउल में डालेंगे हम एक कप भर करके या मूंगफली। इसे हम झारखंड में बादाम के नाम से जाना जाता है, लेकिन एक्चुअली में ये मूंगफली है और चिनिया बादाम भी बोलते हैं, बादाम भी बोलते हैं। और इससे आज हम बहुत ही क्रिस्प और कुरकुरे करारे हम badam pakoda बनाएँगे, जो दस रुपये, पंद्रह रुपये में छोटे छोटे पैकेट्स में इतने महँगे आते हैं, उसे हम घर पे इजली बनाएँगे। तो उसके लिए सबसे पहले एक कप हम मूंगफली लिए हैं, यानी कि चिनिया बादाम, और उसमें सौ ग्राम हम बेसन डाले हैं और पचास ग्राम हम अरवा चावल का आटा डाले हैं। एक चम्मच हम इसमें गरम मसाला, एक चम्मच हम धनिया का पाउडर और हाफ़ चम्मच हम डाले हैं ये अजवाइन। इसे हथेलियों पर इस तरह से क्रश करके डालेंगे तो इससे जो फ्लेवर है ज़्यादा अच्छे आएँगे। उसके बाद हाफ़ टेबल स्पून डालेंगे हम काली मिर्च, कूट करके डालेंगे और नमक डालेंगे हम स्वाद के अनुसार। उसके बाद एक टेबल स्पून ही डालेंगे हम हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून डालेंगे हम रेड चिली के पाउडर। उसके बाद हाफ़ इंच हम डालेंगे हाफ़ इंच हम डालेंगे इसमें हींग। तो हींग हाजमे के लिए भी अच्छे होते हैं, हींग से पकौड़े में फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। उसके बाद एक पिंच हम लेंगे आपको खाने का सोडा, जिससे जो अरवा चावल और बेसन डाले हैं तो उससे पकौड़े जो हैं वो आपके हार्ड नहीं होंगे। एक पिंच डालने से आपके पकौड़े जो हैं वो क्रिस्प बनेंगे और सॉफ्ट बनेंगे ऊपर से। तो ये सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़े थोड़े पानी का छींटे मारेंगे और छींटे मार के आपको इस तरह से मिक्स करते जाना है। तो पानी डालना नहीं है इसमें आपको, बस हल्के हल्के से छींटे मारना है, जिससे आपके ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है वो अच्छे से बादाम में कोट हो जाए। तो आपको थोड़े थोड़े छींटे दो से तीन बार मारना है और उसके बाद आपको मिक्स करते जाना है। बस इस तरीके से ही करना है, जिस तरीके से हम बता रहे हैं। आपको दो से तीन बार के पानी के छींटे हल्के हल्के मारने से ही इस तरह से अगर मिक्स कीजिएगा तो कुछ ही टाइम में देखिए इस तरह से आपके जो मूंगफली हैं वो आपके सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स से आपके कोट हो गए हैं अच्छे से। और आपके बाउल में थोड़े से भी आपके मसाले या चावल के आटे बेसन नहीं रहेंगे, सभी अच्छे से आपके चिपक जाएँगे, इसमें लिपट जाएँगे। और ये हमारा परफेक्ट जो है वो बन करके मूंगफली के कोटिंग रेडी है। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो फ्राई करने के लिए हम एक पैन लेंगे, उसमें हम ऑयल डाले हैं। तो ऑयल आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़े से ऑयल में ही आपके ये फ्राई हो जाएँगे। अब उसके बाद फ्लेम जो है वो मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ये मूंगफली का कोटिंग वाला जो है मिक्सचर बना करके रखे हैं, उसे हम एक चम्मच डा, डालेंगे और उसके बाद फिर दो चम्मच इसमें हमको डालते जाना है। तो आप ऑयल जिस बर्तन में लिए हैं उसके अकॉर्डिंग देखिएगा। उसके बाद हम एक तरह के इस तरह के वुडन वाला लेंगे कलछी और उसका पीछे के बैक साइड से इस तरह से आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। इससे जो आपके पीनट यानी कि बादाम के गुच्छे बने हुए हैं आपके अच्छे से जो कोटिंग हो गए थे और सारे लिपट गए हैं। अगर ऑयल में नहीं आप इस तरह से छुड़ाइएगा तो पकौड़े के शेप में बड़े बड़े बनेंगे तो उस तरह से आपके बादाम के पकौड़े जो हैं वो नहीं बनते हैं। बादाम के जो पकौड़े हैं वो हर एक बादाम अलग अलग होने चाहिए, लेकिन उसके कोटिंग नहीं निकलने चाहिए। तो आप इस ट्रिक से अगर इसे फ्राई कीजिएगा तो आपके पकौड़े जब मार्केट वाले पैकेट में मिलते हैं उससे भी बेहतरीन आपके घर पर बन करके रेडी हो जाएँगे। तो देखिए इस तरह से हम कंटिन्यू चला रहे हैं। फ्लेम जो है वो हम मीडियम ही रखें हैं। मीडियम फ्लेम पे इस तरह से आपको चलाते ही रहना है। इससे क्या होगा, बादाम एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं और परफेक्ट आपका बादाम जो है अंदर तक क्रिस्प एकदम हो जाएँगे। अरे लंबे टाइम तक आपके ख़राब भी नहीं होंगे। तो देखिए हमारा बादाम का जो है सारे खुल गए हैं, जो गुच्छे थे वो गुच्छे से हमारा बादाम जो है वो अलग अलग हो गए हैं, लेकिन इसके कोटिंग नहीं निकले हैं। तो ये ट्रिक को आपको फॉलो करना होगा परफेक्ट badam pakoda बनाने के लिए। इसे झारखंड में badam pakoda ही बोला जाता है और इसे मूंगफली को बादाम ही ज़्यादातर लोग बोलते हैं, तो इसीलिए हम इसे badam pakoda बोलते हैं। अब इसे हम क्रिस्प होने तक, इसका सुनहरा कलर आने तक आपको फ्राई करना है और हाई फ्लेम पर भी नहीं करना है, आपको मीडियम फ्लेम पे ही इसे करना है। और लो फ्लेम होने पर ये एक्स्ट्रा ऑयल जो है अब जॉब कर लेगा, आइए आपका ऑयली बनेगा, तो मार्केट जैसा आपका फिर टेस्ट और फ्लेवर इसमें नहीं आएगा। अब हमारा ऑलमोस्ट ये पकौड़ा जो है वो फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो देखिए हमारा कितना ही बेहतरीन और कम टाइम में, कम इंग्रेडिएंट्स में बादाम के पकौड़ा जो है वो बन कर के रेडी हो गया है। इस तरह के अगर बारिश के टाइम में एज ए स्नैक्स शाम के टाइम में चाय कॉफ़ी के साथ में अगर ये badam pakoda मिल जाए तो कितना ही बेहतरीन लगता है खाने के लिए। और एज ए स्नैक्स भी इसे बना करके स्टोर कर सकते हैं, जब भी कोई गेस्ट वगैरह आए या बच्चों को लंच में भी थोड़े बहुत दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट बैच जो है वो फ्राई हो करके निकल गया है। देखिए कितनी ही कलर इसका सुनहरा आया है। अब उसी तरह से हम दूसरे बैच को डालेंगे और फ्लेम जो अभी भी हम मीडियम ही रखे हैं, फ्लेम का टेम्परेचर आपको बढ़ाना नहीं है। इसी तरह से आपको एक कप मूंगफली यानी ढाई सौ ग्राम मूंगफली से हम पकौड़े बनाए हैं तो चार से तीन से चार बैच आपको लग जाएँगे इसे फ्राई करने में। आइए प्रोसेस आपको ज़रूर करना है, जो आपको वुडन का है उससे आपको चलाते रहना है डालने के बाद पकौड़े। इससे जो है पकौड़े एकदम अलग अलग खुले खुले बनेंगे, नहीं कि आपके एक जैसे गुच्छे में बनेंगे। और गुच्छे में अगर बनेंगे तो ऊपर से तो क्रिस्प हो जाएँगे, लेकिन अंदर से सॉफ्ट होंगे तो आपके मार्केट जैसा नहीं बन करके रेडी होंगे। तो सभी पकौड़े को हम फ्राई कर लिए हैं और ये देखिए हमारा लास्ट जो बैच है उसको भी हम डाल देते हैं और उसे भी उसी प्रोसेस से हम फ्राई करके और निकाल लेंगे। तो ये पकौड़े हमारे घर में सभी को बहुत पसंद आते हैं। और इसकी साउंड नोटिस कीजिए कितनी ही क्रिस्प बने हैं और इसके लुक एक बार इस तरह से ठंडा होने के बाद देखिए मसल रहे हैं तो पकौड़े हमारा एकदम कुरकुरे हुए हैं। ये हमारा मार्केट से भी बेहतर जो badam pakoda है घर पर बन करके रेडी हो गया। तो मानसून में इसी तरह से हमारे घरों में ज़्यादातर चीज़ें बनते हैं जो सबको पसंद आते हैं। अब इस पर थोड़े से चाट मसाले को स्प्रिंकल कर दिए हैं। अब एक एयर टाइट कंटेनर में हम इसे स्टोर करके रख देंगे और इसके बाद चाय टी टाइम स्नैक्स के रूप में इसे मज़े से खाइए। बच्चे तो इसको बनते ही ख़त्म कर देंगे, इतना बेहतरीन मेरे घर में सबको पसंद आता है। अभी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, अब अपने घर में बनाइए। मेरी ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं आप लोग के साथ में न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना।